नमस्कार and welcome you to world affairs. मैं हूं prashant dhawan और इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आज के समय पूरी दुनिया में डिस्कस किया जा रहा है। वर्ल्ड मीडिया इसको एक्सटेंसिवली कवर कर रहा है। china में देखिए कोशिश कर रही है इनकी सरकार एक मस्जिद को डेमोलिश करने की, मगर china में जो मुस्लिम कम्युनिटी है वो रेजिस्ट कर रही है, कोशिश कर रही है अपने मॉस्क को बचाने की। यहाँ पर आप देख पाओगे सीएनएन का आर्टिकल है, Thousands of ethnic minority Muslims defy Chinese authority. China की सरकार को डिफाई कर रहे हैं, उनको रोक रहे हैं इन डिफेंस ऑफ मॉस्क। ये एक और आर्टिकल है, यूनान में ये प्रोटेस्ट हो रहे हैं, इस पर बहुत सारी वीडियो सामने आई हैं ट्विटर पे, सोशल मीडिया पे और जगह। और यहाँ पे फॉर एग्जांपल आप देख पाओगे ये वीडियो इस तरीके से बहुत सारे चाइनीज मुस्लिम्स कोशिश कर रहे हैं कि china की सरकार पहली बात तो एक मस्जिद को बंद करके उसके बाद ना आप कह लो आर्किटेक्चर चेंज करने के बहाने पूरे मॉस्क को गिरा ना दे। और इस टॉपिक पे यहाँ पे आप देख पाओगे वॉशिंगटन पोस्ट, उसके अलावा डी डब्ल्यू न्यूज़ जर्मनी का, उसके अलावा द हिंदू, सब ने ये टॉपिक कवर किया है। और आपको पता होना चाहिए कि china में जो ये एंटी मुस्लिम इनकी एक पॉलिसी है, ये किस तरीके से इनके नॉर्थ वेस्टर्न एरिया से जाकर सेंट्रल china में पहुंच चुकी है। तो बहुत कुछ यहाँ पे आपको जानने को मिलेगा, मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि हाल ही में किस कंट्री ने यह कहा है कि चलिए एक 17 बिलियन डॉलर्स का कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट बिल्ड करते हैं यूरोप से लेकर सीधा वेस्ट एशिया तक। जब हम वेस्ट एशिया कहते हैं तो प्राइमरली ये एरिया आता है, ठीक है, इस एरिया को प्राइमरली कहा जाता है वेस्ट एशिया। तो बताइए किस कंट्री ने यूरोप को वेस्ट एशिया से जोड़ने का जो प्रोजेक्ट है इसका प्रपोजल दिया है। यह है यहाँ पे आपकी option India, Iraq, USA, Israel. इस पर रिसेंटली बहुत आर्टिकल पब्लिश हुए हैं, तो आपको पता होना चाहिए इसका आंसर। वैसे सही आंसर इसका जो है मैं आपको वीडियो के एंड में दे ही दूंगा। ऑल राइट, सबसे पहले तो अगर हम बात करें इस्लाम इन china की, मुस्लिम जो पॉपुलेशन है china में रफली 1.6 से लेकर 2% के आसपास आपको मिलेगी। बहुत कम पॉपुलेशन है मुस्लिम्स की इन china, मगर तब भी मैं कहूँगा पिछले 10 सालों में, हाँ 10 साल ही मैं कहूँगा, 10 सालों में चाइनीज़ गवर्नमेंट ने एक रिलेंटलेस क्रैकडाउन किया है अपनी मुस्लिम पॉपुलेशन पे। आपने शिंगयांग जो एरिया है, ये वाला जो रीजन है, इसके बारे में तो बहुत सुना होगा। प्राइमरली ये जो रीजन है यहाँ पर, इधर तो देखिए china ने बहुत ही ज़रा अत्याचार किया अपनी मुस्लिम पॉपुलेशन पे। और हो सकता है कि आप में से कुछ लोग सोचें कि अच्छा जो रीसेंट केस है वो भी इसी एरिया का होगा, मगर नहीं। इस बार जो china का क्रैकडाउन चल रहा है ये china के बिल्कुल सदर्न रीजन में हो रहा है। और वैसे मैं आपको बताऊं, मैं 2019 से देख रहा था कि जो शिनजियांग प्रोविंस में हुआ china के, उसके बाद से ना china के बहुत सारे और प्रोविंसेस में जहाँ पर मुस्लिम्स रहते हैं, वहाँ पर डर ये था कि जैसे ही ये शिनजियांग में अपना क्रैकडाउन कंप्लीट कर देंगे, उसके बाद ना ये बाकी रीजन्स पे अटैक करना स्टार्ट कर देंगे, बाकी रीजन्स में भी जो मॉस्क है उसका डेमोलेशन शुरू हो जाएगा। ऑलरेडी china बहुत सी मस्जिदें गिरा चुका है, कई रिपोर्ट्स इस पर आ चुकी हैं, कई मस्जिदों के आर्किटेक्चर चेंज कर चुका है ऑल टुगेदर। बट जो रीसेंट केस है ना, वो यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊं, ये china का सदर्न पार्ट है, इसके बारे में आपने काफ़ी बार सुना होगा। यूनान रीजन है china का, ये इनकी जो नेचुरल जो मेडिसिन होती है चाइनीज़ मेडिसिन, उसके लिए बहुत ही ज़्यादा फेमस है। इंडिया के बहुत ही पुराने ट्रेड रिलेशंस भी रह चुके हैं यूनान प्रोविंस से। और यहाँ पे आप देख पाओगे ये जो रीजन है ना, यहाँ पे एक मस्जिद है, मस्जिद का नाम यहाँ पे आप देख पाओगे नाइंग मॉस्क है। और इस मॉस्क को ना china की सरकार तोड़ना चाहती है। अब यहाँ पे आप कहोगे अच्छा चलो ठीक है, सरकार एक मस्जिद को china में तोड़ना चाहती है तो कोर्ट कुछ करेगा नहीं, यहाँ पे जो बिलीवर्स हैं कहीं कोर्ट चले जाएं। प्रॉब्लम देखो china में ये होती है कि ऑर्डर सबसे पहले कोर्ट ही देता है। जी हाँ, कोर्ट ने ही सबसे पहले ऑर्डर दिए कि ये जो मस्जिद है ना, ये एक चाइनीज़ आर्किटेक्चर के हिसाब से नहीं बनी हुई, तो इसलिए ना इसको डेमोलिश करना होगा। तो पहले तो देखो ये मस्जिद को बंद करेंगे ऑल टुगेदर, यहाँ पे प्रेयर रोक दी जाएगी, उसके बाद एक डेस्टिन टाइम में ये पूरी मॉस्क को डेमोलिश भी कर देंगे। मगर जो यहाँ पे मुस्लिम पॉपुलेशन है वो प्रोटेस्ट कर रही है, उनका ये कहना है कि ऑलरेडी बहुत सारी मस्जिदें बंद हो चुकी हैं, इनके पास प्रेयर करने की जगह नहीं है, तो एक जो एक मेन मॉस्क है इनकी सिटी में उसको ये गिरने नहीं देंगे। तो इसलिए हज़ारों लोग ना आज के समय पुलिस अथॉरिटी से लड़ रहे हैं, कैसे भी करके अपनी मॉस्क को बचाने की कोशिश कर रहे हैं। और इसके बारे में यहाँ पे आप देख पाओगे आर्टिकल में साफ साफ लिखा है, the authorities are reportedly attempting to raise the dome and four minarets of the building. Main China को बात जो खटकती है वो इस्लामिक आर्किटेक्चर है। ये थोड़ा सा और डिटेल में आपको समझाता हूँ। अब फॉर एग्जाम्पल ये एक मस्जिद है china में, यहाँ पे आप देख पाओगे ये डोम है, ये मिनारेट यहाँ पे हो गए, ठीक है ना। china का जो कोर्ट है ये अपनी सरकार को ये कह चुका है कि अगर मस्जिद होगी तो ऐसी दिखनी चाहिए, it should have Chinese cultural architecture over there. वहाँ पे आप एक फॉरेन आर्किटेक्चर को यूज़ नहीं करोगे, क्योंकि china देखिए इस बात को लेकर बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव रहता है कि फॉरेन इन्फ्लुएंस इनकी आबादी पर नहीं होना चाहिए। और मैंने ये बात नोट करी है कि जब से शी जिनपिंग पावर में आए हैं ना, इन्होंने इस टॉपिक को बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी है। नहीं तो ये जो ये डोम वाला इशू है ये कुछ दशक पहले भी china में न्यूज़ में रहता था, मगर जब से शी जिनपिंग आए हैं इन्होंने तो ऑल टुगेदर पूरे china का कंप्लीट लैंडस्केप चेंज कर दिया है रिगार्डिंग इस्लामिक आर्किटेक्चर। बहुत सी मस्जिदें हैं उनको या तोड़ा गया है या कंप्लीटली उनका स्ट्रक्चर चेंज कर दिया गया है। और अब देखना यहाँ पर यह होगा कि china में जो मुस्लिम पॉपुलेशन है, जो स्पेशली यूनान में जो ये मुस्लिम पॉपुलेशन है, क्या अपनी मस्जिद को ये लोग बचा पाएंगे या फिर इवेंचुअली china की सरकार इतनी सिक्योरिटी फोर्स भेज देगी यहाँ पर कि आम आदमी पीछे हो जाएगा और इवेंचुअली जो इनको मस्जिद के साथ करना है ये कर देंगे। अब यहाँ पे आप कह सकते हैं अच्छा मैक्सिमम ये लोग क्या करेंगे, जो ये डोम है, minaret है, इसको तोड़ वोड़ देंगे और मस्जिद को थोड़ा बहुत ऐसा बना देंगे, यही होगा ना। देखो china की सरकार कहती तो ऐसा है, मगर जो मुस्लिम्स है ना वो प्रोटेस्ट इसलिए कर रहे हैं क्योंकि उन्होंने ये देखा है बहुत से केसेस में ये मस्जिद के डोम को तोड़ देते हैं, आसपास का सारा एरिया तोड़ देते हैं, उसके बाद मस्जिद कई सालों तक बंद रहती है। ऑलमोस्ट ये लोग वेट करते हैं कि कब लोग भूल ही जाएं ऑल टुगेदर कि यहाँ पर मस्जिद एग्जिस्ट भी करती थी। बहुत कम मस्जिदें हैं जिसको ऑल टुगेदर china की सरकार ने रीमॉडल करके, आर्किटेक्चर चेंज करके रीबिल्ड किया है। और मुझे यहाँ पर सबसे अजीब बात यह लगती है कि पिछले ही साल 2022 में china को ना इन्वाइट किया गया था as a special guest at Organisation of Islamic Cooperation. ये ऑफकोर्स पाकिस्तान के behest पे हुआ था। पाकिस्तान ने बड़ी हैवी लॉबिंग करी कि china के जो टॉप लेवल डिप्लोमेट हैं, ऑफिशियल है, फॉरेन ऑफिशियल वैंग यी, इनको इनवाइट किया जाए ओआईसी के समिट में। और it's weird, मैं एक ही वर्ड यूज करूंगा, वियर्ड। एक देश जो खुलेआम ये सब कर रहा है और अगेन पूरा वर्ल्ड मीडिया इसको कवर कर रहा है। ऐसा नहीं है कि इंडिया में किसी गुमनाम आउटलेट ने कवर कर दिया या फिर किसी ने ट्विटर पे एक दो ट्वीट्स कर दी। ये एक ग्लोबल इशू है। सीएनएन, बीबीसी, वॉशिंगटन पोस्ट, दुनिया भर का मीडिया इसको कवर कर रहा है, इंडियन मीडिया से लेकर वेस्टर्न मीडिया, और कोई बड़ी बात नहीं है। एक दो साल बाद ये फिर से china को as a special guest invite करे। इन दी एंड देखिए यही कहूँगा, मनी की पावर है, china के पास फाइनेंशियल मसल है, तो ओआईसी जो भी इनके ये सब काम है इसको इग्नोर कर देता है। बट यहाँ पर मैं ये भी कहूँगा कि इंडिया की जो स्टेटमेंट्स थी रिगार्डिंग ओआईसी कि इनका एक एंटी इंडिया एजेंडा है और ये काफ़ी जगह बिना वजह भी इंडिया की आलोचना करते हैं, ये काफ़ी हद तक सही भी दिख रहा है, क्योंकि अगर ये china की ये इस सब इशू पर भी कोई आलोचना नहीं करते, स्टेटमेंट भी नहीं देते, तो ओआईसी की क्रेडिबिलिटी कुछ इतनी बचती नहीं है। तो ये टॉपिक देखिए अभी न्यूज़ में रहने वाला है, इससे रिलेटेड कोई बड़ी अपडेट्स आती हैं तो उस पर मैं वीडियो ले आऊँगा। पॉसिबिलिटी ऑफकोर्स है ये भी होती है कि काफ़ी बार china की अथॉरिटीज़ वेट करती है, पीछे हट जाती है, फिर तीन चार महीने बाद फिर कोशिश करती है डेमोलिश करने की, तो हो सकता है कि ये जो पूरा इशू है ये काफ़ी लंबा भी चले। Now finally वापस आते हैं अपने क्वेश्चन पे कि किस कंट्री ने रिसेंटली एक 17 बिलियन डॉलर का एक प्लान प्रपोज किया है जिससे यूरोप को कनेक्ट कर दिया जाएगा विद वेस्ट एशिया। तो सही उत्तर यहाँ पे है इराक। जी हाँ, इराक। यहाँ पे आप देख पाओगे इराक ने एक 17 बिलियन डॉलर का ट्रांसपोर्टेशन प्रोजेक्ट ये प्लान कर दिया है। इसमें कई कंट्रीज की इन्वेस्टमेंट ये चाहते हैं जिससे यूरोप और एशिया को लिंक कर दिया जाएगा। ना ये प्रोजेक्ट रियलिटी में कन्वर्ट होगा या नहीं होगा पता नहीं, बट इराक ने अपनी तरफ से एक पहल करी है। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि unacademy के डिस्काउंट एक्सटेंड हो चुके हैं with larger discount. Last time आपको याद होगा ये जो डिस्काउंट है ये टेन परसेंट का होता था, तो अभी फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट आपको मिल रहा है ऑन वेरियस कोर्सेज। तो फॉर एग्जांपल लेट से आप प्रिपेयर करना चाहते हैं upsc एग्जाम के लिए, तो कमेंट सेक्शन में जाओ, पिन कमेंट में यहाँ पे आपको मिलेगा लिंक upsc Subscription का, यहाँ पे करिए क्लिक और यहाँ पे आप unacademy का upsc कोर्स परचेज कर पाएंगे with a very heavy 50% discount. तो जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं, never pay these prices. Use करिए code PD10 and you will be able to save a lot of money. So use the code PD10 and save money. इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत, और जैसे मैं हमेशा कहता हूँ, may the gods watch over you.